Hi friends, welcome back again new and fresh episode of grow with money. आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही वंडरफुल और यूनिक स्ट्रेटेजी जानने वाले हैं। इसमें हम दो न्यू इंडिकेटर्स का यूज करेंगे और देखेंगे कि उनकी एक्यूरेसी कितनी है। मैंने पिछले 15 दिन में इस इंडिकेटर के द्वारा कई सारे ट्रेड देखे हैं और 1000 के आसपास सिग्नल्स देखे, जिनमें से 700 to 800 signals में विनिंग ट्रेड हुए और 200 के आसपास ऐसे सिग्नल रहे जिनमें या तो स्टॉप लॉस गया या फिर मार्केट साइडवेज हो गया। जब भी हम टाइम फ्रेम सेट करें किसी भी स्टॉक या कमोडिटी में, तो देखें अगर 15 मिनट का टाइम फ्रेम सेट है तो ज़्यादा से ज़्यादा 4 कैंडल, और यदि 5 मिनट का टाइम फ्रेम सेट है तो ज़्यादा से ज़्यादा 8 से 10 कैंडल तक ही हमें वेट करना है। ये दोनों इंडिकेटर्स रिवर्सल को फाइंड करने में हमें बहुत मदद करते हैं, जिससे कि हमें सही पॉइंट पर एंट्री मिल जाती है। देखिए, ट्रेंड मार्केट में ट्रेड करने में हमें थोड़ा सा हेजिटेशन होता है क्योंकि ऑलरेडी बहुत ऊपर या नीचे हो चुका होता है, लेकिन जब कोई गिरावट आए और उसमें एक रिवर्सल आए, या फिर जब ऊपर की तरफ जा रहा है और नीचे की तरफ रिवर्सल आने वाला होता है, अगर वो हमें पहले से थोड़ा सा पता चल जाए तो हमारी रिस्क रिवार्ड रेशो भी सही होता है और हमारी विनिंग ट्रेड के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो अपने सही टाइम फ्रेम को सेट करके और जो हमने बताया 15 मिनट पर सिर्फ 4 या 5 कैंडल और 5 मिनट पर 8 से 10 कैंडल तक ही वेट करें, और ये इंडिकेटर यकीन मानिएगा बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को ना लंबा करते हुए फटाफट से इस वंडरफुल स्ट्रेटेजी को समझ लेते हैं। लेकिन उससे पहले एक चीज़ समझना होगा, कोई भी ट्रेडिंग इंडिकेटर 100% सच नहीं होता है या 100% एक्यूरेसी नहीं होती है, शायद इसकी भी नहीं। अगर 70 to 80% भी एक्यूरेसी है तो इस मार्केट में बहुत अच्छा पैसा बनाया जा सकता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले हम अपने ट्रेडिंग टूल्स को जान लेते हैं। फर्स्ट इंडिकेटर ऐड करते हैं, indicator UT bot alert. देखिए ये पहले नंबर पे ही आ गया UT bot alert, इसको हमने ऐड कर दिया है। ये 5 मिनट का डाउ जोन्स का चार्ट है। देखिए इस पर कई सारे सिग्नल आ रहे हैं, सेल बाय सेल बाय, तो ये कंफ्यूज करेंगे, इसके लिए हम इसमें कुछ चेंजेस करेंगे। देखिए ये इनपुट्स को 1 की जगह हम 2 कर देंगे यहाँ और 10 की जगह 6 कर देंगे। ये हमारे चेंजेस हो गए हैं। अब देखिए इंडिकेटर्स थोड़े कम हो गए हैं, सिग्नल्स कम हो गए हैं, केवल यहाँ पे ही एक सिग्नल दिखाई दे रहा है बाय का, देखिए इस पॉइंट पे, और जो बार बार सिग्नल आ रहे थे वो डिलीट हो चुके हैं। अब देखिए हियर अगर if we put long position then Our target achieve quickly. देखिए अगर यहाँ पे हम लॉन्ग पोजीशन बनाएंगे तो यहाँ पे टारगेट अचीव हो जाएगा, और जो इसका स्टॉप लॉस रखेंगे वो करंट स्विंग लो के नीचे रखेंगे, जैसे यहाँ पे दिखाई दे रहा है इस लाइन के आसपास हम कहीं स्टॉप लॉस रखेंगे और 1:1.5 का रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो रखेंगे। ये हो गया 1:1.5 का, जो कि इस कैंडल पे आके हमारा टारगेट अचीव हुआ। अब देखिए दूसरे पॉइंट पे देखेंगे, देखिए ये बाय का था, ये देखिए सेल सिग्नल, यहाँ पे इसने सेल दिया और short position here 1:1.5, here target achieve. Some more example, here buy, here sell. अब हम आज का दूसरा indicator ऐड करते हैं, indicator STC indicator या क्या है, इसको ऐड कर दिया। देखिए STC indicator भी हमारा ऐड हो चुका है। अब इसमें भी हम कुछ चेंजेस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टाइल में जाएंगे, plot blue colour and second plot उसमें कोई सा भी ऑरेंज कलर कर देंगे, और इनपुट पे जाएंगे, ये जो लेंथ लिखी है इसको 80 एंड फास्ट लेंथ को 27। ओके, अब हमारे दोनों indicator ऐड हो चुके हैं। अब हम ट्रेडिंग रूल्स को समझ लेते हैं, इन दोनों इंडिकेटर्स को किस तरह यूज करना है। Let's start. Trading rule समझते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे bot indicator द्वारा बाय सिग्नल दिया गया, तो हमारी ये पहली कंडीशन फुलफिल हो गई, bot indicator के द्वारा बाय सिग्नल होना चाहिए। दूसरी बात, दूसरी कंडीशन है जो STC indicator है, इसमें ये दो लाइन है, ऊपर ऑरेंज और नीचे ब्लू कलर। ये STC indicator की लाइन ब्लू कलर की लाइन के नीचे होना चाहिए, तो दूसरी कंडीशन फुलफिल हो गई। और थर्ड एंड लास्ट कंडीशन है, ये जो STC colour की लाइन दिखाई दे रही है रेड और ग्रीन, ये ग्रीन कलर की लाइन में होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा बाय सिग्नल इनिशिएट होगा, तो हम यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं। इसके बाद ये जो कैंडल दिखाई दे रही है, देखिए इसका स्टॉप लॉस जो होगा ये करंट मार्केट प्राइस के नीचे होगा, इस कैंडल के नीचे होगा स्टॉप लॉस, और टारगेट होगा रिस्क के हिसाब से रिस्क रिवार्ड रेशियो को 1:1.5। तो इस पोजीशन पे आके हमारी मार्केट ने कम्प्लीटली टारगेट को हिट कर दिया है। अब देखते हैं अनदर सेल सिग्नल या बाय सिग्नल कोई।
देखिए यहाँ पे bot indicator द्वारा सेल सिग्नल दिया गया, पहली कंडीशन मैच हो गई। दूसरी, ये STC की लाइन ऑरेंज कलर के ऊपर होना चाहिए, तो दूसरी कंडीशन मैच हो गई। थर्ड कंडीशन में जो STC की लाइन है ये रेड कलर की होनी चाहिए सेल के लिए, शॉर्ट पोजीशन के लिए। तो हम यहाँ पे अपनी शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं with risk and reward ratio 1:1.5 और stop loss current market high के यहाँ पे जो हाई लगा है उसके ऊपर रखना है। देखिए ये हमारा, अब देखते हैं, देखिए मार्केट ने कम्प्लीटली टारगेट को हिट कर दिया है। नेक्स्ट सिग्नल देखते हैं, समझ में आ गया तो ठीक है, अदरवाइज आगे के लिए देखते हैं कोई दूसरा। बिल्कुल कोई कंफ्यूजन नहीं है, क्लियर कट सिग्नल आएंगे, जब सिग्नल आए उसी वक्त ट्रेड करना है। बहुत ही फास्ट सिग्नल आते हैं क्योंकि 5 मिनट का चार्ट है। इंट्राडे के लिए बहुत तेज होना पड़ता है ट्रेडर्स को, प्रोफेशनल ट्रेडर्स बहुत तेज होते हैं इसलिए वो पैसा बना पाते हैं। देखिए यहाँ पे बाय सिग्नल आया, बिना कुछ सोचे समझे यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट करेंगे, यहाँ पे स्टॉप लॉस रखेंगे और risk and reward ratio 1:1.5 का रखेंगे। ये देखिए, याद रखें ट्रेडिंग के समय स्टॉप लॉस जरूर रखें और ट्रेड वहीं लें, अगर टाइम निकल जाए तो ट्रेड को इनिशिएट ना करें, उस लेवल के आसपास ही ट्रेड लें। कई बार इन इंडिकेटर्स को जांचा और परखा गया है। देखिए यहाँ पे आके हमारा मार्केट ने कम्प्लीटली टारगेट को हिट कर दिया है। अब अनदर ट्रेड देखते हैं, कोई शॉर्ट ट्रेड देखते हैं। जैसे ही सेल सिग्नल आएगा तो उसमें सेल सिग्नल इनिशिएट करेंगे। तो इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कीप सेफ, हैप्पी इन्वेस्टिंग।